आज सब एक जूट हुए हैं कि सब चंदा चिठा करके अपने से इसको बंद कर देंगे और ये पूरे तरह से कहिए कि नियम संगत बैठक हुई थी सारे प्रसासनिक अधिकारी पताधिकारी आये थे सामोई कुरूप से लिखित आस्वासन दिये थे लेकिन इसका समाधान नह कि अपने हाथ में लेकि जो है जो है ब्लॉक करना कि ता गूलो कोई कुछ नहीं कर रहा है तब हम लोग अब जो है पॉला निकलने लगा उदर वह जाम होगया नला भी उपर हो गया अब हम लोग था तब हम लोगा आज इसको भरेंगे तो फिर आके बोलते हैं कि दो दिन चाहिए बोलिया भया जब फिर मिट्टी डालने के लिए हैं तो बोलिया भया दो दीन आप इतना दो दिन कभी खतम होता है सांतिनिगर और लोहियानेगर नाले विवाज से आप सबी वाकिफ होंगे नाले को लेगर दो बहुले आपस में कई बार बिढ़ चुके हैं बीते दिन जब लोहियानेगर वासियों ने जब नाले को बंद कर दिया था तो प्रशासन ने हस्तचेप कर दे वे कुछ दिनों का बहुलत लेकर नाले को पुना खुलवाया था साथ ही कहा था कि जब मिशन रोट की हो नाले का निर्मान हो जाएगा तो पुनराले को बंद कर दिया जाएगा उनका कहना था कि नाले को बंद कर देने से पानी जमा हो रहा है और ऐसे वे नाले का निर्मान करने में काफी परिशानी हो रही है लेकिन जब कई दिन बीट गे और दुबारा से लोहिया नेगर के खरों में पानी खूसने लगा तो लोहिया नेगर वासी स्वधा संग्यान लेते हुए नाले को मिट्टी के सहारे बंद करने लगे और सांधी नेगर के महले वासी इसका विरोध करने लगे इस बीच विबाग के लोग आए और दो दिनों की महलत मांगे सुनिये दोनों महले के लोग क्या कह रहे हैं अज पानी बंद कर रहा है मिट्टी गिरा रहा पानी हम लोग घर में चुकेगा घंदकी होगा अब नाला का पानी किसी घर में अंगना में चला जाए इसलिए वो जो भी कुछ कर रहा मनमानी धंग से कर रहा है उनका कहना है कि प्रशाषन द्वारा ये बताया गया थे कि 20 दिसम्मर को 12 से नाला बंद कर दिया जाएगा और जब प्रशाषन नहीं की तो वो खुछ से आके बंद कर रहा है प्रशाषन का काम है किसी भी आदिकार करता है अब महला वाले को जोर्ति नाला बंद करने का धिकार किसने दिया हो अप लोग यह आप फेशल हो यानेगर वासी यहाँ पर इस नाले को लेकर आए हैं क्या अप लोग करने वाले हैं एक अचल ज़िए परें परें लोग आगरण था खार से अब लोग जाता है सब लोग आगा तो इसलिए हम लोग जब अधर बनने लगए लगा तो हम लोग और जाना दुछ जाए गा लेकिन वोग ऑड्यक्शन डाल दिया कि यह पनी अधर नहीं जाएगा यह अधर नहीं जा कि पधादिकारी बोला कि 11 दिसंबर का हम लोग टाइम लेते जिक 15 दिसंबर चाहिए पहाद चुछ दिसंबरी 8 जनबरी हो गया अभी तक वो लोग कोई कुछ नहीं कर रहा है तब हम लोग अब जो पनी पूरा निकलने लगा उदर वहाँ जम हो गया नाला भी उपर हो गया अब हम लोग क्या करेंगे तब हम लोग आप सजय जुठ हुए जाज इसको भरेंगे तो फिर आके बोलते हैं कि दो दिन टाइम चाहिए बोलिया भया आज आप लोग फिर मिट्टी डालने के लिए आए तो बोलिया भया दो दिन आउट टाइम कितना दो दिन कभी खतम होता है ते दिन आप लोग द्वारा नाली बंद करवाया गया था फिर प्रशाषा ने उस नाली को खोलवा दिया और उन्होंने 20 दिसंबर का समय दिया था फिर से नाले को बंद करने के लिए ड़ी द्वारा 20 दिसंबर तक का लिखित आस्वासन दिया गया था कि हम लोग का जो काम हो जाएगा नाला निर्मान तो ततकाल निकासी को हम लोग 20 दिसंबर तक बंद कर देंगे उसके बतलागातार हम लोग संपर्क में रहे हमेशा दस दिन पांच दिन का समय लेते रह गये और आज एक महिना से जादा हो गया लेकिन वो निकासी बिंदू को बंद नहीं किया जा सका है अभी भी 2-3 दिन का समय मांगा जा रहा है तो आज आप लोग बंद करने के लिए लोहिया नगरवासी तयार नहीं है इसलिए कि जो एक डर महिनाम नहीं हो पाया दो दिल में क्या हो गया इसलिए आज सब एक जूडवे हैं कि सब चंदा चिठा करके अपने से इसको बंद कर देंगे और यह पूरे तरह से कहिए कि नियम संगत बैठक हुई थी सारे प्रसासनिक अधिकारी पदाधिकारी आये थे कि लोहिया नगरवासी का कहना है कि उन्हें 20 दिसमबर का समय मिला था और कहना था कि दुबारा से नाले को बंद कर दिया जाएगा आज उन लोग खुझ से यहां पर नाले को बंद करने के लिए आए आए हैं क्या कहिएग आप में इसमें जो है सबpowers किया गया था तो उन्हीं लोーक ऐसे बनता है कि वो लोग आ देते लेकिन इस तरह अपना कानून अपने हाथ में ले लेना ये तो अज उनलोग दोरह क्या मिट्टी भर दिया गया है तो कई दिनों से लोहिया नेगर शांति नेगर नाले विवाद चल रहे हैं और आज देखा जा रहा है कि लोहिया नेगर वासी फिर से दुबारा से उस नीचे क्योंकि ये प्रसासनिक चीज है प्रसासन को खुद से संग्यान लेना चीए 20 दिसंबर का उन्होंने लिकित रूप में दिया था कि 20 दिसंबर तक हम चालू करवा देंगे नाला इधर बंद कर देंगे तो अब उनको ये संग्यान लेना चाहिए कि अभी तक इतना लेट हो गया और किस कारण से लेट हो गया वो स्वेंग बताएं इसको आकर लेकिन आज हमको जैसे ही पता चला लोग कहें कि यहां पर आये हैं और मिट्टी डाल रहे हैं तो हमने इसको टिप को फॉन किया पर निजि ojos से बात करी कि क्या बात है इस तरह का वश्यार हो रहा रहा है आप जो समय दिये और समय में आप काम नहीं करा पार हें हैं तो इसका प्रक्रुद्द परणने की थाले कि आप समस्या का समाधान कर देंगे और जो रोड बचा खुचा जहां पर है वह भी चालू हो जाएगा चुकि संजीवनी के पास काम उनका नाला का चल रहा है और इसी वज़ा से वह रुका हुआ है तो हमको लगता है कि एक सप्ता के अंदर सारा चीज हो जाना चाहिए